नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी गुरु amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आ गया हूं यूपीएसआई 2017 की ऑनलाइन परीक्षा में पूछे गए टॉप 10 reasoning के ऐसे प्रश्न जिसे आपको अगर दरोगा बनना है तो इन लेटेस्ट पैटर्न के प्रश्नों को तो देखना ही होगा। और ये भाग 7 है, इससे पहले 6 भाग मैं पहले ही बना चुका हूं और सारे के सारे प्रश्नों को हम देखेंगे बिल्कुल ट्रिकी अप्रोच के साथ। तो देखते हैं पहला ये प्रश्न। पहला ये प्रश्न है, इसमें से कौन सा कथन पर्याप्त है, कौन सा नहीं कथन पर्याप्त है, और इसमें जानकारी दी गई है क्रम बैठाने वाले से। तो यहां पर लिखा हुआ है 6 लोग हैं, एस टी यू वी डब्ल्यू और एक्स। ये एक वृत्ताकार टेबल पर बैठे हैं। तो एक वृत्ताकार टेबल हम लोग बना ले रहे हैं समझने के लिए। थोड़ा सा और इधर कर दे ताकि आपको स्पष्टता दिखे। वृत्ताकार टेबल और तरफ बैठे और उनका मुंह आंतरिक तरफ है, यानी ज्यादातर जैसे रहता है, यानी कि केंद्र की तरफ चेहरा करके सारे के सारे लोग बैठे हुए हैं। अब प्रश्न पूछ रहा है टी के संदर्भ में डब्ल्यू की स्थिति, यानी कि टी के संदर्भ में, यानी टी से खड़े होकर देखने पे ये जो डब्ल्यू है वो किस की स्थिति क्या है, यानी कि दाएं से तीसरा है, चौथा है, पांचवा है, या बाएं से दूसरा है, तीसरा, यानी टी के हिसाब से डब्ल्यू किस स्थिति में है। तो प्रश्न का जब हम पूरा पैटर्न देखते हैं तो ये हम पहला जो कथन है उसको बनाते हैं। टी एक्स के दाईं ओर बिल्कुल बगल में है, तो टी जो है, टी हम लोग यहां बना लेते हैं, टी जो है एक्स के दाईं ओर, तो एक्स अगर इधर बनाएंगे तो एक्स के बिल्कुल ये दाएं हाथ की तरफ हो गया। एक्स ऐसे बैठेगा, देखिए एक्स अगर ऐसे बैठेगा तो एक्स के बिल्कुल दाएं हाथ की तरफ टी हो गया, यही पूछा भी जा रहा है। टी जो है एक्स के दाईं ओर बिल्कुल बगल में है, तो बिल्कुल बगल में हो गया, और भी के बगल में है। तो मैंने बताया था जब भी और का है तो पहला नाम, और तथा किंतु परंतु का मतलब पहला नाम, और केवल जो या जिसे कहे तब दूसरा नाम। तो यहां पर और कहा है तो पहला ही नाम के लिए बात कही जा रही है, यानी कि टी के लिए, यानी कि और का मतलब टी। टी भी के बगल में है, टी जो है वी के बगल में है, यानी कि इस साइड में, यानी एक तरफ हो गया टी के एक्स और एक तरफ हो गया वी। अब छह लोग थे तो यानी यहां पर एक लोग बैठ गए, एक लोग यहां पे बैठ गए और एक लोग यहां पर बैठ गए केंद्र की तरफ चेहरा करके, यानी तीन लोग बचे हैं, तो निश्चित रूप से इधर, इधर और इधर ही कहीं होंगे। तो पहले वाले कूट से तो जैसे इसमें लिखा रहता है कि केवल एक तथ्य ही उत्तर देने के लिए पर्याप्त है, या केवल दूसरा तथ्य उत्तर देने के लिए पर्याप्त है, या दोनों या कोई नहीं। तो केवल पहले के हिसाब से तो हम लोग नहीं बता सकते कि टी के हिसाब से डब्ल्यू की स्थिति क्या है। टी के हिसाब से भी डब्ल्यू इसमें पहले वाले कथन में आया ही नहीं, यानी तो ये तो एकदम गलत होगा। केवल पहले के हिसाब से हम लोग केवल कथन एक के तथ्य ही प्रश्न का उत्तर देने के लिए प्राप्त है, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। खैर अब हम दूसरा इसमें कथन जोड़ कर देखते हैं कि हम इसके सहयोग से बना सकते हैं या नहीं।
यू और W दोनों ही V के बिल्कुल बगल में नहीं है। यू और W जो है, यू भी और W भी दोनों ही V के बगल में नहीं है, यानी कि इसके बगल में कौन है, इसके ये तो बगल में होगा नहीं, यानी ये वाला जो लोकेशन है ये V के बिल्कुल बगल में हो जाएगा। तो यानी यहां पर कौन कौन नहीं है, U और W दोनों V के बगल में, बिल्कुल बगल में नहीं, तो यहां पर U हो सकता है और नहीं यहां पर W हो सकता है, दोनों में से कोई नहीं हो सकता है। यानी कि जब U और W और तीन ही लोग बचे हैं, कौन कौन बचा है इसमें, तो इसमें केवल हमारा बचा है S बचा है और W बचा है और V बचा है, V हो चुका है, W बचा है और U बचा है। तो जब U और W यहां नहीं होंगे तो यहां पर कौन होगा, तो यहां पर मजबूरी है कि अब एक ही बचा है S, वही S होगा यहां पे। और U और W यहां नहीं होगा तो इन्हीं दोनों में से कोई जगह अब इनके लिए बचा है। अगर U यहां होगा तो W यहां होगा, अगर W यहां होगा तो U यहां होगा, यानी यहां पर कौन होगा, तो यहां पर केवल S रहेगा, क्योंकि V के बगल में तो W नहीं भी हो सकते। देखिए यहां पर लिखा है U, U जो, U और W जो है वो V के बगल में नहीं हो सकते हैं, तो V के बगल में W और U नहीं है। अब ये इधर हो गए, लेकिन U यहां भी हो सकता है, U यहां भी हो सकता है, W यहां भी हो सकता है, W यहां हो सकता है। U यहां होगा तो W यहां होगा, W यहां है तो U यहां होगा। तो अब T के संदर्भ में W बताया जा सकता है, तो T से अगर बाईं तरफ देखा जाए तो W 1 2 दूसरे नंबर पे भी हो सकता है या तीसरे नंबर पे भी हो सकता है, यानी दूसरा और तीसरा दोनों सब हो सकता है। और T के दाएं हाथ की तरफ देखा जाए तो पहला, दूसरा, तीसरे स्थान पर भी हो सकता है। T से किससे देखना है, T से W को देखना है, तो T से इधर 1 2 तीसरे स्थान पर भी हो सकता है और चौथे स्थान पर भी, यानी कंफर्म बनाया बताया नहीं जा सकता है कि T के संदर्भ में W की स्थिति क्या होगी। यानी हमारा आंसर कौन हो जाता है, हमारा आंसर हो जाता है विकल्प डी। कथन 1 और 2 तथ्य मिलाकर प्रश्न का उत्तर देने के लिए पर्याप्त नहीं, यानी कि दोनों कथनों का चित्र बना देने के बाद भी हम आपके ऊपर दिए गए प्रश्न का उत्तर नहीं बता सकते। अब अगला प्रश्न है, शब्दकोश में उनके क्रम के अनुसार निम्नलिखित शब्दों को क्रमबद्ध करें, यानी डिक्शनरी के हिसाब से इसे सजाना है। आप ऐसा प्रश्न सॉल्व करते ही होंगे, तो आइए देखते हैं। एस ई ए जहां तक कॉमन है वहां तक को हम लोग ध्यान नहीं देते, एस ई ए सब में है, ध्यान से देखने पर आपको पता चल जाएगा एस ई ए सब में है। अब जो अंग्रेजी वर्णमाला का जो अक्षर सबसे पहले आता है वो सबसे पहले, और जो बाद में आता है उसे हम बाद में रखते हैं। तो एस ई ए तक कॉमन है, और तीसरा अक्षर इसमें आर है, इसमें तीसरा अक्षर एस है, इसमें तीसरा अक्षर टी है, इसमें तीसरा अक्षर एस है, और इसमें तीसरा अक्षर है आपका एम। तो सबसे पहले वाला आने वाला अक्षर किस शब्द के पास है? तो R S T S M, M सबसे पहले आता है, यानी कि हमें पता चल गया कि पांच नंबर जो है वो सबसे पहले आएगा। और अब देखते हैं आर एस टी एस, तो अब ये भी पता चल गया कि एम के बाद क्या आता है, तो एम के बाद आर आता है, यानी कि पहला इसके एम टी यानी कि आर यानी कि पहला इसके तुरंत बाद आएगा। अब बच गया एस टी एस, तो एस टी एस का मतलब ये तो नहीं पता चल कि एस इन दोनों में से अब इसके बाद कौन आएगा, लेकिन ये पता चल गया कि टी जो है सबसे लास्ट में आएगा, यानी तीन नंबर सबसे लास्ट में आएगा। और यहां पर दो होगा, यहां पे चार होगा, या यहां पे चार, यहां पे दो होगा। तो अब देख लेते हैं इन टी वाले में एस वाले में कौन सबसे पहले आएगा। तो एस ई एस के बाद यहां पर ओ है और यहां पर एस ई ओ एस के बाद यहां पर एच है, यानी कि ये वाला जो है पहले आ गया, अब यहां पर आ जाएगा दो नंबर, यानी कि इक्यावन बयालीस तीन, इक्यावन बयालीस तीन किसमें है? विकल्प बी में। तो हमारा आंसर हो जाता है बी। अगला प्रश्न ध्यान से देखिए और उत्तर बताइए, वीडियो को रोक दीजिए। कोडिंग डिकोडिंग का यह प्रश्न है, तो बिल्कुल आसान प्रश्न है क्योंकि इसमें C L A C L दिख ही रहा है, थोड़ा सा इधर उधर एम आई तो एम आई भी इसमें दिख रहा है, यानी कि अक्षरों का स्थानांतरण कर दिया गया इधर उधर और कुछ अक्षर बदल भी दिए गए हैं। तो क्या किया इसमें, सी पहले नंबर पे है तो यहां पर सी दूसरे नंबर पे आ गया है, यहां पर ए दूस, एल दूसरे नंबर पे है तो एल यहाँ पे पहले नंबर पे आ गया। तो इतना ही हम लोग इसमें भी कर लेते हैं। अब यानी कि ऐसे करना है, ए दूसरे नंबर पे तो ए पहले नंबर पे और सी पहले नंबर पे तो सी दूसरे नंबर पे। अब देखिए ए को क्या किया है, तो ए के बदले में यहां पर एक बढ़ा के बी लिख दिया है, तो हम लोग भी बी है तो यहां पर क्या लिख देंगे, सी लिख देंगे। अब क्या किया है, आई है एक दो तीन चौथे नंबर पे, तो आई को कर दिया है पांचवें नंबर पे, और एम है पांचवें नंबर पे तो इसको कर दिया है चौथे नंबर पे, यानी ये भी क्रॉस वाइज ऐसे हो जाएगा, यानी एल को लिख देगा यहां पे और ई को लिख देगा यहां पे। तो हमारा आंसर क्या बन गया, A double C E L, A double C E L, A double C E L किसमें है, तो विकल्प सी में हमारा आंसर हो जाएगा सी।
पाँच लोग यात्रा पर हैं, जा रहे हैं, उनके नाम है जोएल, प्रीति, वेंकी, शान और रुपेश। सभी का संबंध, यानी कि रक्त संबंध का ये प्रश्न है, सभी का संबंध एक ही परिवार से है। अब यहाँ से मुख्य लाइन शुरू हो रही है। जोएल प्रीति की मां है। <coughs> जोएल जो है क्या है? मां है। मां है का मतलब माइनस है और मां है का मतलब एक पीढ़ी ऊपर है। किसकी? तो प्रीति की, प्रीति की। जो अब मैंने बताया था कि किंतु परंतु लेकिन का मतलब पहला नाम, जो का मतलब दूसरा नाम, तो जो का मतलब दूसरा नाम, पहला नाम ये है, दूसरा नाम ये है, यानी यहीं की जगह पे आप प्रीति पढ़ेंगे, या समझने में दिक्कत हो तो यहाँ काट के लिख दीजिए प्रीति और कामा कर दीजिए, यानी प्रीति रुपेश की पत्नी है। प्रीति जो है ये रुपेश की क्या है? रुपेश की पत्नी है, यानी ये माइनस तो है ही, ये प्लस है। ये पति पत्नी का संबंध हम लोग ऐसे दर्शाते हैं, ये पति ये पत्नी की पत्नी है। शान जो है जोएल का भाई है। भाई इसमें कौन है? शान की जोएल। तो शुरू और लास्ट वाले के लिए आप ध्यान दिया करिए, शान जो है वो भाई है। शान भाई है किसका? जोएल का। शान जो भाई है, भाई है, यानी यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं प्लस। और सीधा सीधा दर्शाने का मतलब होता है भाई है, ये बहन है। अगर ऐसे गोल दर्शाए तो ये पति है, ये पत्नी है, भाई है। वेंकी जोएल का पति है। वेंकी जो है, अब इधर बना लेते हैं वेंकी। वेंकी जो है जोएल का पति है, इसलिए हम लोगों ने ऐसा वाला बना दिया, यानी ये पति है, ये पत्नी है। और सीधा बनाने का मतलब ये भाई है, ये बहन है। ये हमने अपने ब्लड रिलेशन के प्राथमिक वीडियो में बताया था कि कैसे संबंध को हम लोग तीर द्वारा दर्शाते हैं, कैसे प्लस माइनस, कैसे पीढ़ी एक पीढ़ी ऊपर, दो पीढ़ी ऊपर, एक पीढ़ी नीचे, दो पीढ़ी नीचे वाले संबंधों को हम लोग दर्शाते हैं। अगर आपको दिक्कत हो तो वो वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो अब लिख रहा है यहाँ पे प्रीति का, तो जिस नाम के आगे का लिखा रहता है, तो प्रीति के आगे का लिखा है तो हम लोग प्रीति को ही गोले में घेर लेते हैं और बताते हैं कि प्रीति कौन है, यानी प्रीति कौन है किसके हिसाब से, तो शान के हिसाब से। यानी शान क्या बोलेगा प्रीति को, यानी कुल मिला के जिस नाम के आगे का लिखा रहा है वही कौन है अगले शब्द, यानी अगले नाम के हिसाब से, यानी शान के हिसाब से। तो ये प्लस है, माइनस और सीधा है, यानी कि ये इसकी बहन है, और बहन की ये क्या है, पुत्री है। तो बहन की पुत्री को क्या कहते हैं, तो बहन की पुत्री को भांजी बोलते हैं। तो हमारा आंसर हो जाता है सी, यानी वो उसका मामा है। आंसर देखिए सी। अगले प्रश्न में बताना है, ये वेन आरेख का प्रश्न है, तार्किक वेन आरेख। आपको बताना है स्तनपायी, शाकाहारी और बाघ। स्तनपायी, शाकाहारी और बाघ के लिए कौन सा चित्र सही होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका विकल्प डी। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए विकल्पों में से असंगत को ज्ञात करें, यानी कि कौन सा अलग है वही बताना है। तो यहाँ पर वर्ग और घन के आधार पर ज्यादातर प्रश्न आजकल प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, तो इसमें भी आप देख सकते हैं छह का वर्ग छह चाह के छत्तीस, लेकिन माइनस दो कर दिया है। यहां पे नौ इक्यासी प्लस दो, आठ इठाई चौसठ माइनस दो, सात सत्ते उनचास माइनस दो, तो माइनस दो माइनस दो माइनस दो, इसमें प्लस दो कर दिया, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है डी। अब यहां पर ये विज्ञान का प्रश्न आ गया है। निमोनिया का संबंध है लंग से, निमोनिया बच्चों को ज्यादातर होता है और इसमें लंग प्रभावित होता है, जिसमें सांस फूलने लगता है बच्चों का। और एस्टिग्मेटिज्म से कौन प्रभावित होता है, कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो ये प्रभावित होता है आंख। तो हमारा आंसर हो जाएगा बी। ये चर्चित जीके का प्रश्न है, इसे याद रखिए, जीके में भी आपके ये काम आ जाएगा। अब है अगला प्रश्न न्याय वाक्य का, और इसमें दिया गया है तीन कथन यूपीएसआई की परीक्षा में। सभी विश्वविद्यालय केंद्रीय है, सभी विश्वविद्यालय जो है क्या है, केंद्रीय है। अब उसके बाद कुछ विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त है, तो कुछ विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त है, ठीक है। अब अगला, कुछ राज्य मान्यता प्राप्त है, तो कुछ राज्य भी मान्यता प्राप्त है। तो देखिए ध्यान से, इसमें, इसमें और इसमें और इसमें, इस सब में जलेबी जैसा चित्र बन रहा है, तो एक इमरती वाला भी चित्र बनेगा। मैं छोटे में बना दे रहा हूं। ये विश्व विद्यालय हो गया, ये केंद्रीय हो गया। अब इसी में सारा ऐसे बन जाएगा इमरती। मैंने बताया था जब इमरती जलेबी बनता है तो मान्यता प्राप्त, और ये है राज्य। अब जब तक निष्कर्ष दोनों में है नहीं सही होगा, इन दोनों में, तब तक हम लोग निष्कर्ष को सही नहीं मानेंगे। कोई विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त नहीं है, तो ये तो कथन से ही सीधे सीधे आपको यहां से गलत दिख रहा होगा। ये कह रहा है जब कथन की बात को झूठा कहे तब तो एकदम निष्कर्ष गलत हो जाता है। कुछ विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त है और यहाँ पे डायरेक्ट बोल दे रहा है कि कोई विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त नहीं है, यानी कथन की बात को गलत कर देगा तो ऐसा ही कथन से ही पकड़ में आ रहा है। ये कथन में बोल रहा है कुछ विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त है, इसमें बोल दे रहा है कोई विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त नहीं है, तो सीधे सीधे गलत है। इसमें भी देख सकते हैं कोई विश्वविद्यालय कह रहा है कि मान्यता प्राप्त नहीं है, जबकि ये इतना जो भाग है यानी कि कुछ विद्यालय विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त है, इसमें भी कुछ विश्वविद्यालय ये जो है इतना भाग मान्यता प्राप्त है, दोनों में ही सही है, जबकि ये कह रहा कोई विश्वविद्यालय मान्यता प्राप्त नहीं है, यानी ये निष्कर्ष आपका गलत हो जाएगा। दूसरा, कुछ मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय है, तो इसमें देखते हैं कुछ मान्यता प्राप्त ये वाला भाग विश्वविद्यालय है, कुछ मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय, बस इसी का उल्टा कर दिया है, तो कुछ मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय है, अब सही है। अब इसमें कुछ मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय है इतना भाग, तो ये भी सही है, दोनों ही के हिसाब से सही है, यानी केवल दूसरा हमारा निष्कर्ष सही है। हमारा आंसर हो जाता है ए, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। अब ये फिर से प्रश्न तार्किक वेन आरेख का है, कवि राजनेता अभियंता। तो ऐसा मत समझिएगा कि कवि अलग होता है, राजनेता अलग होता है और अभियंता अलग होता है। सुनने में झटके में ऐसा लग रहा है कि तीनों अलग अलग पेशे हैं या अलग अलग आपके ये तीनों अलग अलग काम है, लेकिन ऐसा बात है कि कवि जो है राजनेता भी हो सकता है, जैसे अटल अटल बिहारी वाजपेयी थे, और भी कई उदाहरण है। और अभियंता यानी इंजीनियर, तो ऐसा भी हो सकता है कि कोई इंजीनियर हो और वो चुनाव में उठे और वो जीत जाए, वो राजनेता बन जाए, और साथ साथ वो पार्ट टाइम कभी कभी कविताएं भी रचता हो। तो ये ऐसे पेशे हैं या ऐसा काम है जो सब व्यक्ति सब काम कर सकते हैं एक साथ, यानी एक ही व्यक्ति ऐसा हो सकता है जो कवि भी हो, राजनेता भी हो और वो इंजीनियरिंग किया हो, इंजीनियर भी हो, या इंजीनियर राजनेता सब, यानी तीनों भाग जब कॉमन रहे तो इमरती वाला चित्र बनता है। हमारा आंसर हो जाएगा बी। अब देखिए ये प्रश्न है पूर्वानुमान से संबंधित, तो इसमें बताना होता है कथन को बोलने से पहले क्या सोचा गया होगा, क्या पूर्वानुमान लगाया गया होगा, क्या सोचकर यह कथन बोला गया है, यानी कथन बोलने से पहले क्या सोचा गया है। तो कथन है स्वस्थ जीवन के लिए हमारे तेल का प्रयोग करें। कोई विज्ञापन है, ये कोई प्रचार है, यहाँ पे लिख रहा है टीवी का विज्ञापन, यानी कोई अपने विज्ञापन में ये बोल रहा है कि स्वस्थ जीवन के लिए हमारे तेल का उपयोग करें, यानी अगर आपको स्वस्थ रहना है तो हमारे तेल का प्रयोग करें। अगर आप टीवी में ये विज्ञापन देते देखते हैं तो इसका साइकोलॉजिकल आपके ऊपर क्या असर पड़ता है या क्या सोच के ये विज्ञापन बनाया गया है। तो स्वस्थ जीवन के लिए हमारे तेल का उपयोग करें, इस बात से पता चलता है। तो पहला पूर्वानुमान, दूसरे सभी तेल उत्पादों का परिणाम अस्वस्थकर जीवन है। तो इससे कोई भी व्यक्ति ये निष्कर्ष नहीं निकालेगा या कोई व्यक्ति या विज्ञापन बनाने वाला ये सोच के नहीं विज्ञापन बनाया होगा कि बाकी जितने तेल हैं सारे उत्पाद जो है अस्वस्थकर हैं और हमारे ही कंपनी का तेल स्वस्थ है। अगर कोई बोले कि हमारी कंपनी का तेल सबसे बढ़िया है, सबसे अच्छा है, स्वस्थ, या कोई बोले कि हमारी कंपनी का तेल स्वस्थकर है, तो इसका मतलब ये नहीं कि बाकी जितनी कंपनियां हैं वो अस्वस्थकर तेल बेच रही हैं।
बस वो अपनी कंपनी को अच्छा बता रहा है, ये नहीं कि इसके मतलब कि वो बाकी कंपनियां अस्वस्थकर है। तो पहला वाला पूर्वानुमान इसमें से नहीं निकलता है, क्योंकि अपनी वो बड़ाई कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे की बुराई हो गई। अब हर आदमी एक स्वस्थ जीवन चाहता है, ये बात बिल्कुल सही है, हर आदमी एक स्वस्थ जीवन चाहता है, तभी यहाँ पे स्वस्थ जीवन के लिए हमारे तेल को का प्रयोग करें जोर दिया गया है कि स्वस्थ जीवन के लिए हमारे तेल का प्रयोग करें, क्योंकि विज्ञापन बनाने वाली कंपनियां जानती हैं कि हर आदमी एक स्वस्थ जीवन चाहता है, यानी केवल दूसरा पूर्वानुमान यहां पर हमारा निकलता है। आंसर हो गया बी। तो दोस्तों आज का एक छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यूपीएससी के लिए नए नए ट्रिकी वीडियो मैं समय समय पर अब लाता रहूंगा। धन्यवाद दोस्तों।